नमस्कार दोस्तों, three B H K house plan आज आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे, जिसमें आपको 1200 स्क्वायर फीट का हाउस मॉडल देखने को मिलेगा। टोटल 30 फीट बाई 40 फीट का ये हाउस मॉडल है। इसमें आपको two B H K and four B H K same front elevation में भी बना सकते हैं दोस्तों। आप चाहे तो कांटेक्ट कर सकते हैं एंड बने रहिए हम लोग के चैनल के साथ, क्योंकि हम लोग बारीकी से डिस्कस करेंगे कि बोरवेल पोजीशन, वॉल पोजीशन कितना होने वाला है, septic tank position, building costing and column position, everything आप लोगों को बताऊंगा इसी वीडियो में। तो वीडियो को आगे देखते रहिए दोस्तों। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं दोस्तों इसका फ्रंट लुक। मैं आपको बारीकी से बताऊंगा कि इस टोटल बिल्डिंग को कैसे हम लोग रेडी किए हैं एकदम ग्राउंड से टॉप लेवल तक। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। मैं हूं Pronab चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत करते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख लीजिए सीट आउट एरिया में आपको सीट आउट एरिया के ऊपर सनसेट प्रोवाइड किया गया दोस्तों, बहुत ही अच्छे लुक में। मैं जूम करके दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे हर एक चीज एक इंची करके गैप दिया गया है, एक इंची करके बीट प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। आपको कैसा लगा बता सकते हैं। एंड यहाँ पे पिलर देके हम लोग इसको कवर किए हैं ताकि ये पोजीशन खराब ना दिखे। एंड हम लोग विंडो के ऊपर भी जो सनसेट प्रोवाइड किया है वो भी बहुत अच्छी तरीके से बारीकी से हम लोग डिस्कशन करेंगे एंड डिस्कशन कर रहे हैं दोस्तों। नाउ यहाँ पे फ्लावर वगैरह प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। एंड इसका हम लोग प्लिंथ लेवल को हाई रखे हैं 24 इंची यानी कि 2 फीट। अभी दोस्तों यहाँ पे साइड में भी देख लीजिए सेम हम लोग सनसेट प्रोवाइड किए हैं अच्छी लुक के साथ। एंड यहाँ पे स्टीयर में जो विंडो प्रोवाइड किया है, विंडो का जो सनसेट रहेगा ये हम लोग इस डिजाइन में किए हैं दोस्तों। एंड पैरापिट वॉल भी देख सकते हैं, बहुत ही न्यू डिजाइन का किए हैं हम लोग, बहुत ही अच्छे लुक में दोस्तों। एंड दोस्तों अभी हम लोग चालू करते हैं कि कैसे हम लोग इसको रेडी किए हैं। फर्स्ट आप देख लीजिए कलम पोजीशन प्रोवाइड करेंगे, इसके बाद टाई बीम प्रोवाइड करेंगे, देन फ्लोर प्रोवाइड करेंगे, इसके बाद वॉल पोजीशन प्रोवाइड करेंगे दोस्तों। ऐसे करके हम लोग लास्ट तक प्रोवाइड करेंगे। आप देखते रहिए हर एक चीज़। लिंटेल प्रोवाइड करते हैं दोस्तों। एंड इसके बाद आपको मैं प्रोवाइड किया कि यहाँ पे सनसेट प्रोवाइड किया बारीकी से। तो दोस्तों ये फ्लाई ऐश ब्रिक का किया गया है दोस्तों। टोटल जो कॉस्टिंग आएगा ये 15 से 18 लाख का खर्चा आएगा। डोर विंडो पोजीशन कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे सनसेट अभी प्रोवाइड करेंगे, सनसेट के ऊपर अभी लिंटेल प्रोवाइड करेंगे। सॉरी दोस्तों लिंटेल क्या अभी तो बहुत आगे बढ़ गया हम लोग। यहाँ पे अभी पैरापिट वॉल देख सकते हैं, इसके बाद फ्लावर वगैरह हम लोग प्रोवाइड कर दिए हैं दोस्तों। एंड टोटल ये रेडी हो चुका है सारा कुछ। अभी देखिए दोस्तों इसका मैं एंट्री पॉइंट बताऊंगा, एंट्री पॉइंट कहाँ पे हम लोग प्रोवाइड करें। उससे पहले सीट आउट हम लोग देंगे। 15 फीट बाई 8 फीट का ये सीट आउट है दोस्तों। अंदर घुसने के बाद ये 4 फीट का हम लोग एंट्री पॉइंट रखेंगे। इस 4 फीट का एंट्री से हम लोग आगे बढ़ेंगे। उससे पहले मैं टॉप व्यू दिखा देता हूँ आपको कुछ इस तरीके का। एंड दोस्तों एंट्री करते हैं आपको यहाँ पे छोटा सा एक पैसेज जैसा मिलेगा जो कि 15 फीट बाई 5 फीट का रहेगा दोस्तों।
ये 15 फीट बाई 5 फीट का है। एंड जो कि मैं बता चुका हूँ, ये एक हम लोग वास्तु के अकॉर्डिंग करते हैं, जो कि है east facing plan. East facing plan में साउथ ईस्ट कॉर्नर पे हम लोग रखे किचन। किचन साइज जो है 8 फीट बाई 8 फीट दोस्तों, एंड प्रॉपर वेंटिलेशन प्रोवाइड किया गया दोस्तों। एंड इस कॉर्नर पे आपको एक पूजा रूम दिखेगा दोस्तों, 5 फीट बाई 8 फीट का। सेंटर में हम लोग डोर रखे हैं दोस्तों एंड प्रॉपर वेंटिलेशन प्रोवाइड किया जो कि फ्रंट पे मिलेगा। आपको एक ड्राइंग एरिया भी दिया गया है जो कि 16 फीट 6 इंच बाई 12 फीट का। एंड ड्राइंग एरिया में भी हम लोग एक वेंटिलेशन रखे जो कि 6 फीट का वेंटिलेशन प्रोवाइड किया गया दोस्तों। नाउ जो कि थ्री बी एच के मैं बता चुका था, थ्री बी एच के का जो फर्स्ट बेडरूम रहेगा ये बेडरूम रहेगा। इस बेडरूम इस डोर से एंटर करेंगे, 12 फीट बाई 12 फीट का ये बेडरूम रहेगा एंड इसके साथ आपको एक प्रॉपर वेंटिलेशन विंडो दिखने को मिलेगा दोस्तों। एंड दोस्तों एक लंबा सा पैसेज होने के बाद आपको यहाँ पे एक स्टीयर मिलेगा, स्टीयर सेक्शन जो कि 12 फीट बाई 6 इंची, 12 फीट 6 इंची बाई 6 फीट का स्टीयर पोजीशन रहेगा। 6 फीट का हम लोग स्टीयर रखे हैं, देखिए दोस्तों 6 फीट का ये स्टीयर रहेगा दोस्तों। एंड इसके ऑपोजिट में ही आपको एक टॉयलेट दिखेगा दोस्तों, जो कि कॉमन टॉयलेट है। 6 फीट बाई 6 फीट का ये कॉमन टॉयलेट है। इस डोर से एंटर करेंगे हम लोग एंड टॉयलेट में प्रॉपर वेंटिलेशन रखे हैं। दो वेंटिलेशन रहेगा, एक रहेगा फैन एंड एक रहेगा आपका normal 2 feet by 1 feet का वेंटिलेशन। ओके दोस्तों, इसका सनसेट देखिए कुछ इस तरीके का डिजाइन किया गया दोस्तों। नाउ हम लोग सेकंड बेडरूम में आते हैं, इस डोर से एंटर करेंगे सेकंड बेडरूम में। सेकंड बेडरूम में हम लोग दो विंडो प्रोवाइड किया ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन रहेगा दोस्तों। इस बेडरूम का साइज रहेगा 12 फीट बाई 1 11 फीट 6 इंची दोस्तों। एंड इसी बेडरूम के साथ एक अटैच टॉयलेट भी दिया गया है जो कि size 5 feet by 6 feet 6 इंची। इस डोर से एंटर करेंगे। ओके, ये जो टॉयलेट है छोटा सा टॉयलेट प्रोवाइड किया गया दोस्तों। नाउ थर्ड बेडरूम में आ जाते हैं, इस डोर से एंटर करेंगे थर्ड बेडरूम में 11 फीट बाई 11 फीट 6 इंची का ये दो बेडरूम है। प्रॉपर वेंटिलेशन हम लोग यहाँ पे रखे हैं दोस्तों। इसका दोस्तों कलम पोजीशन हम लोग 20 पीस कलम पोजीशंस प्रोवाइड किया है टोटल, आप देख सकते हैं अच्छे से। एंड वीडियो के शुरू में भी बता चुका था। एंड इसका जो वॉल साइज रहेगा दोस्तों 6 इंची वॉल साइज प्रोवाइड करेंगे दोस्तों। ओके, एंड इसका कॉस्टिंग मैं पहले बता चुका था, कॉस्टिंग कितना आने वाला है वो भी मैं पहले बता चुका था, जो कि 15 से 18 लाख में बताया। एंड इसका टॉप व्यू मैं दिखा देता हूँ, जो कि स्टीयर सेक्शन कैसे दिखता है कुछ इस तरीके का। देखिए हम लोग ग्राउंड से सीढ़ी से अप करेंगे, देन लैंडिंग, फिर अप करके हम लोग इसी डोर से बाहर की तरफ चले जाएंगे। टोटल ये पैरापिट वॉल के साथ आपको कैसा लगा ये टोटल प्लान, अगर अच्छा लगा फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। एंड दोस्तों इसका मैं बोरवेल पोजीशंस कहाँ पे दिखाऊंगा। बोरवेल पोजीशंस आप जो पूजा रूम है उसके फ्रंट में आप दे दीजिए। पूजा रूम के फ्रंट में बोरवेल पोजीशन देने से क्या होगा, वहाँ पे नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है, बहुत ही अच्छा कॉर्नर है। एंड दोस्तों ये पोजीशन पे आप सेप्टिक टैंक डाल दीजिए, यहाँ पे आपका टॉयलेट है तो सेप्टिक टैंक यहाँ पे बेहतर रहेगा दोस्तों। ये प्लान अगर आपको पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। एंड दोस्तों आज के लिए इतना दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद, वंदे मातरम।